नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel info academy पर। और आज की इस वीडियो में आप जानेंगे एक भर्ती के नए नोटिफिकेशन के बारे में। यह भर्ती का नया notification district and session जज Moga Punjab के द्वारा जारी किया गया है और इस एडवर्टाइजमेंट के तहत Peon और Process Server के विभिन्न पदों के लिए ऑफलाइन एप्लीकेशंस इनवाइट की गई हैं। ऑफलाइन एप्लीकेशन आपको सबमिट करवाने के लिए आपको 24 सितंबर 2021 से पहले पहले आपको ऑफलाइन एप्लीकेशंस आपको सबमिट करवानी होंगी। और इस प्रकार की नई नई जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करें ताकि जॉब के नए नए नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले हमारे चैनल पर आपको मिलते रहें। चलिए आगे की वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं कौन कौन से पद विज्ञापित हुए हैं। सबसे पहला पद है Peon का और ये क्लास फोर की वैकेंसी है। कुल दस पद विज्ञापित हुए हैं और इन दस पदों में से सात जनरल श्रेणी के लिए हैं, दो बीसी के लिए हैं और एक एससी श्रेणी के लिए हैं। और Peon के लिए जो मेन क्वालिफिकेशन है वो मिडिल स्टैंडर्ड है, यानी आठवीं की कक्षा आपने किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से पास कर रखी होनी चाहिए। और एक शर्त है उसके साथ कि आपको मिडिल स्टैंडर्ड तक आपको पंजाबी भाषा का ज्ञान होना चाहिए, तभी आप Peon के पद के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और जो कैंडिडेट Peon के पद के लिए अप्लाई करेंगे उन्हें उनसे चौकीदार, माली और वाशर वाटरमैन का भी कार्य करवाया जा सकता है। और Peon के लिए जो अप्लाई करने के लिए जो आयु सीमा है एक जनवरी 2021 को 18 से 35 वर्ष के जो बीच के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर पाएंगे। आगे देख लेते हैं पॉइंट नंबर दो के ऊपर Process Server के कुल आठ वैकेंसीज हैं। Process Server होता है प्यादा, प्यादे के कुल आठ पद हैं और आठ पदों के लिए जो जनरल श्रेणी के लिए छः हैं, एससी के लिए दो हैं। और जो क्वालिफिकेशन की बात करें, कैंडिडेट को मैट्रिकुलेशन किसी भी यानी कि दसवीं की कक्षा आपने किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से पास कर रखी होनी चाहिए और दसवीं कक्षा तक आपको पंजाबी भाषा का ज्ञान होना चाहिए, तभी आप Process Server की जो पद है उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और 18 से 35 वर्ष के बीच के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर पाएंगे। एक जनवरी 2021 को कैंडिडेट की 18 से 35 वर्ष के बीच के कैंडिडेट जो आयु सीमा है वो होनी चाहिए, तभी आप अप्लाई कर पाएंगे। और ऊपरी आयु सीमा में जो छूट मिलेगी वो Punjab सरकार के जो ऊपरी आयु सीमा के जो नियम है उनके मुताबिक ऊपरी आयु सीमा में भी छूट मिलेगी। और फिक्स्ड एमोलूमेंट्स मिलेंगे आपको, यानी कि फिक्स सैलरी दी जाएगी, यानी कि इस हिसाब से यह कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की वैकेंसीज है। आगे देख लेते हैं इन सभी पदों के लिए आपने अप्लाई करने के बाद चौबीस सितंबर 2021 से पहले पहले आपको ऑफलाइन एप्लीकेशन सबमिट करनी पड़ेगी। और इसी एडवर्टाइजमेंट के पॉइंट नंबर बारह पर दर्शाया गया है कि आपको district and session जज Moga के कार्यालय में आपको नौ बजे जो ये एक टेबल में आपको एक शेड्यूल दिया गया है इसके मुताबिक आपको इंटरव्यू के लिए भी जाना होगा। और इंटरव्यू के लिए आपको अलग से कोई कॉल लेटर नहीं भेजे जाएंगे। जिन कैंडिडेट्स के नाम, सबसे पहले Peon की बात कर लेते हैं, Peon का इंटरव्यू कब होगा। जिन कैंडिडेट्स के नाम ए से लेकर आई तक शुरू होते हैं उनके चार अक्टूबर को, और जिन कैंडिडेट्स के नाम जे अक्षर से लेकर क्यू अक्षर से शुरू होते हैं उन उनका इंटरव्यू पाँच अक्टूबर 2021 को, और जिन कैंडिडेट्स के जो नाम है, नाम का पहला अक्षर आर से लेकर जेड तक शुरू होते हैं, उनका Peon के पोस्ट के लिए 6 अक्टूबर को जो इंटरव्यू है वो कंडक्ट कराया जाएगा। और Process Server की बात करें, जिन कैंडिडेट्स के नाम ए से लेकर एम तक हैं उन कैंडिडेट्स का 7 अक्टूबर को, और जिन कैंडिडेट्स का एन से लेकर जेड तक है उन कैंडिडेट्स का 8 अक्टूबर को Process Server का इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा। इंटरव्यू के लिए एक बार फिर आपको बता दें, अलग से कोई कॉल लेटर आपके पास नहीं आएगा। आपको खुद ब खुद इस तारीख को 4, 5 और 6, 7, 8 को अक्टूबर में आपने आप ही District and Session Judge कार्यालय में पहुंच जाना है इंटरव्यू के लिए सुबह 9 बजे। और यदि आपने अपनी ऑफलाइन एप्लीकेशन सबमिट करनी है तो आगे इसकी वीडियो में देख लेते हैं कि ऑफलाइन एप्लीकेशन प्रोफॉर्मा किस प्रकार से होगा, जो कि आपकी वीडियो स्क्रीन पर आपको अब ये एप्लीकेशन प्रोफॉर्मा दिखाई पड़ रहा होगा। यह Process Server के लिए है। इसके ऊपर आपको एक फ़ोटो पेस्ट करनी होगी और पॉइंट नंबर 1 में नाम, 2 में फादर का नाम और 3 में डेट ऑफ बर्थ, कैटेगरी, 5 में एजुकेशन क्वालिफिकेशन, 6 में एड्रेस फॉर कॉरेस्पॉन्डेंस, 7 में एक्सपीरियंस और 8 में मोबाइल नंबर और डेट डालकर ये आप इसको सिग्नेचर करके इस Process Server के एप्लीकेशन प्रोफॉर्मे को पूरा कर सकते हैं। इसी प्रकार आप यदि Peon के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो Peon के लिए आपको अलग से एक प्रोफॉर्मा है जो कि आपकी वीडियो स्क्रीन पर है। इस पर भी आपको एक फ़ोटो पेस्ट करनी होगी। पॉइंट नंबर 1 में अपना नाम कैंडिडेट के द्वारा भरा जाएगा और 2 में फादर का नाम, 3 में डेट ऑफ बर्थ, 4 में कैटेगरी, 5 में एजुकेशन क्वालिफिकेशन का विवरण और 6 में आपको कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस यानी कि पत्राचार का पता, 7 में एक्सपीरियंस, 8 में मोबाइल नंबर लिखकर आप अपने इस एप्लीकेशन प्रोफॉर्मे को पूरा कर सकते हैं। यदि आप ये एप्लीकेशन प्रोफॉर्मा को डाउनलोड करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से भी आप इस एप्लीकेशन प्रोफॉर्मे को और फुल एडवर्टाइजमेंट को डाउनलोड कर सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतनी ही इन्फॉर्मेशन। मिलते हैं नई वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक आप चैनल पर बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते रहें। धन्यवाद।